I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज हम पढ़ने वाले student reading comprehension chapter number two class eight की जो daffodils की बुक है student how the leopard got its claws ठीक है ना? Chinua Achebe Chinua Achebe ने इस चैप्टर को लिखा है स्टूडेंट है ना, इस स्टोरी को। तो आज हम क्वेश्चन आंसर सारे के सारे विद ग्रामर वो हम डिस्कस करने वाले हैं पूरा ही चैप्टर, ठीक है स्टूडेंट? चलो देख लेते हैं क्या कुछ यहाँ होने वाला है, ठीक है। देखो क्या है, लेट्स गो इजी फर्स्ट, ठीक है ना। पहला क्वेश्चन क्या है, चूज द करेक्ट ऑप्शन में most of the animals didn't have claws because, है ना, बहुत सारे एनिमल थे जिनके पास पंजे नहीं हुआ करते थे, नाखून वाले जो पंजे, क्लॉज है ना, क्लाव्स, ठीक है। क्यों? आंसर देखो, दे डिडंट नीड देम, क्योंकि उस चीज़ की उन्हें ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि आपस में एनिमल लोग प्यार से रहते थे, कोई लड़ाई नहीं होती थी, कोई फाइट नहीं, कोई क्वारल नहीं होता था स्टूडेंट, है ना, इसलिए उनको जरूरत नहीं थी। तो C is the right answer. Second देखो क्या है, the tortoise use the pattern on his back to, वो जो टर्टोइज होता है ना, उसके पीठ पर, बैक पर जो सेल लगा होता है, उसमें जो पैटर्न बना हुआ होता है, जिस पैटर्न का वो सेल बना रहता है, उसी कॉन्सेप्ट को यूज़ किया टर्टोइज ने। क्यों? प्लान द फ्लोर, फ्लोर का प्लान बनाने के लिए, या प्लान द रूफ, हाँ रूफ को बनाने के लिए। रूफ का जो प्लान का मतलब होता है टॉप से देखने पर जो स्ट्रक्चर दिखता है उसको प्लान बोलते हैं, ठीक है ना। आपने पढ़ा होगा किसी भी मकान में, किसी बिल्डिंग में टॉप से देखने वाला जो व्यू होता है, टॉप व्यू, उसी को प्लान बोलते हैं ना। बाजू से देखो तो साइड व्यू और फ्रंट से देखो तो उसको फ्रंट व्यू बोलते हैं, ठीक है ना, या एलिवेशन भी बोलते हैं फ्रंट व्यू को। तो ये सब ठीक है, इंजीनियरिंग टर्म है ये सब। तो प्लान द रूफ, ठीक है ना। आगे देखो क्या है, thunder helps the leopard get, जो थंडर है ना, जो आवाज़ आती बादल गरजने की, उसको बोला यहाँ पर थंडर। उसने हेल्प किया लियोपार्ड की टू गेट, उसे देने के लिए, क्या देने के लिए, हिज बूमिंग वॉइस, है ना, उसकी जो गर्जना से भरी हुई जो बूमिंग वॉइस है, तेज आवाज़ है, वो किसने दिया, थंडर ने दिया, ठीक है ना। आगे क्या है देखो student, write T for true और एफ फॉर फॉल्स स्टेटमेंट। पहला क्या है, the duck and the dog didn't want a shelter. जो डक है स्टूडेंट और जो डॉग है वो नहीं चाहते थे शेल्टर, मतलब छत की जरूरत नहीं थी, किसी घर की उन्हें जरूरत नहीं थी। बिल्कुल सही बात है, ट्रू है answer. The dog went back to the shelter because he miss the other animal. वापस जो शेल्टर बन गया था उसमें हेल्प तो नहीं किया डॉग ने, लेकिन वापस उस शेल्टर में चला गया था वो, ठीक है ना। क्यों, क्या उसे एनिमल की याद आ रही थी? नहीं स्टैंड, वो बारिश से बचने के लिए गया था। तो ये फॉल्स स्टेटमेंट है, ठीक है। हम्म। यहाँ देख लेते थर्ड क्या है student, When the leopard was defeated by the dog, the other animal declared the dog as their new king. When the leopard was defeated, जब leopard हार गया by the dog, dog ने हरा दिया उसको, तो the other animal declared the dog as their new king. तो बाकी जो एनिमल है उन्होंने डॉग को अपना नया राजा डिक्लेयर कर दिया। अरे फॉल्स लिख दिया मैंने, ये ट्रू है स्टूडेंट, ठीक है, समझ रहे हैं ना। हम्म, ये क्या है, ट्रू है, बिल्कुल तो सही बात है। जैसे लियोपार्ड को हरा दिया गया डॉग के द्वारा, है ना, डिफीट मतलब हरा दिया डॉग ने, तो बाकी एनिमल में क्या किया, डॉग को ही अपना नया राजा डिक्लेयर कर दिया। किया कि नहीं? तो ये ट्रू है, मैंने फॉल्स लिख दिया, सॉरी, है ना, ट्रू है। ओके, इसको सुधार लेना आप, ये ट्रू है। हम्म, the dog didn't have to offer anything in exchange for the protection of the human hunter. यानी डॉग के पास कुछ भी नहीं था बदले में देने के लिए जो ह्यूमन हंटर है उन लोग को, है ना। ह्यूमन हंटर ने क्या के साथ क्या डील हुई थी डॉग की, कि डॉग को वो अपने साथ रखेंगे, है ना, गांव यानी अपने साथ रखेंगे ताकि लियोपार्ड से उसकी रक्षा हो सके, और उसके बदले में वो क्या करेगा, उन्हें जंगल में शिकार के लिए हेल्प करेगा। ये बात बिल्कुल didn't have to offer anything, उसके पास था ना ऑफर देने के लिए, डॉग के पास ऑफर देने के लिए था। क्या ऑफर दिया उसने कि मैं आपकी हेल्प करूंगा शिकार करने में। तो ये फॉल्स स्टेटमेंट है, यहाँ तो बोल रहा है डॉग के पास कुछ भी नहीं था देने के लिए, था ना। ह्यूमन लोग उसकी प्रोटेक्शन करेंगे, उसके बदले में डॉग क्या करेगा, उनकी हेल्प करेगा शिकार करने में, ठीक है ना। हम्म, अब देख लेते हैं शॉर्ट आंसर क्वेश्चन क्या है, फिर लॉन्ग आंसर क्या है, ये सारी चीज़ हम स्लाइड्स के थ्रू देखने वाले हैं, ठीक है स्टूडेंट। हम आज देख लेते हैं यहाँ पर अब शॉर्ट आंसर क्वेश्चन क्या है, शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस, ठीक है ना, बहुत आसान होते हैं ये। Why did the animal make fun of the dog? वो डॉग का मजाक क्यों उड़ा रहे थे, मजाक क्यों उड़ाया उन्होंने एनिमल्स ने? आंसर देखो, because only the dog had big sharp teeth, यानी बड़े और नुकीले दांत किसके थे, उस डॉग के पास ही थे, है ना, बाकी के पास नहीं थे। और ये चीज़ अच्छी नहीं मानी जाती थी इतने बड़े बड़े दांत होना, है ना, उस टाइम पे, इसलिए वो मजाक उड़ा रहे थे, ठीक है ना। सेकंड क्वेश्चन क्या है, why, why was the dog against the idea of making shelter? जो शेल्टर बनाने का आइडिया था ना, जो छत बनाने का, घर बनाने का, उसके खिलाफ क्यों था डॉग उस आइडिया के? आंसर देखो, because the dog had never liked King Leopard, so he was against the idea of making shelter. वो क्या था, जो डॉग था ना, because the dog had never liked, वो पसंद नहीं करता था किसको, किंग लियोपार्ड को, जो लियोपार्ड राजा था उसको। सो इसीलिए he was against the idea of making shelter, और वो शेल्टर बनाने के आइडिया के खिलाफ था, क्योंकि आइडिया था किसका स्टूडेंट, ये आइडिया तो, अ, उनके जो किंग थे लियोपार्ड उन्हीं का था, ठीक है ना, तो उन्हीं को पसंद नहीं करता था, इसलिए आइडिया को भी पसंद नहीं किया उनके। थर्ड क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट, देखो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, हम्म, देखो क्या है। How did the blacksmith and thunder help the leopard? जो ब्लैक स्मिथ होता है स्टैंड, जो लोहा का काम करता है ना, उसको बोलते हैं ब्लैक स्मिथ। और गोल्ड स्मिथ जो गोल्ड का काम करता है, ठीक है। स्टैंड अब थर्ड क्वेश्चन क्या है? How did the blacksmith, मतलब जो लोहे का काम करते हैं वो इंसान ने, एंड थंडर में जो बिजली कड़कती ना, जो गर्जना की आवाज़ आती है बादल के टकराने से, तो जो आवाज़ आती है उसको बोला है थंडर। उन्होंने कैसे हेल्प की लियोपार्ड की? तो आंसर देखो, the blacksmith provided the leopard with iron teeth and bronze claws, ठीक है ना स्टूडेंट। जो ब्लैक स्मिथ उन्होंने प्रोवाइड किया, दिया, प्रदान किया किसको? लायन लियोपार्ड को क्या दिया? आयरन के टीथ दिया, है ना, एंड ब्रॉन्ज के बने हुए CLAWS दिया, पंजे दिया स्टूडेंट, है ना। ब्रॉन्ज मतलब जो कांसे के बने होते हैं। और थंडर ने क्या किया? Thunder provided him with its sound to his voice. जो थंडर है, जो गड़गड़ाहट की जो आवाज़ आती है ना, उसने क्या किया? उन्हें प्रोवाइड किया अपना साउंड, उसकी आवाज़ में जो वॉइस में अपना साउंड फिट कर दिया, ठीक है। ओके स्टूडेंट, आप बोलेंगे सर साउंड और वॉइस में क्या डिफरेंस है ना, मैं आपको बता देता हूँ स्टूडेंट। जो किसी के गले से निकलती ना जो आवाज़, उसको वॉइस बोलते हैं। और कोई चीज़ ठोक पीट कर रहे हैं, कुछ दूसरी आवाज़ आ रही, गाड़ियों से आ रही, कुछ आ रही, कुछ गिर गया तो आवाज़ आ रही, ये सब साउंड होते हैं स्टूडेंट, ठीक है ना। ओके, तो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन क्या है देखो, पहला क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है स्टूडेंट, क्या है वो? Why didn't the animals fight in the beginning? शुरुआत में जो एनिमल है वो फाइट क्यों नहीं कर रहे थे? आंसर देखो, in the beginning all the animals in the forest lived as friends. क्यों फाइट नहीं करते थे? क्योंकि उस टाइम में सारे एनिमल फ्रेंड के जैसे रहते थे। They liked their king the leopard, अपने किंग को पसंद करते थे लियोपार्ड को, है ना। Most of the animals had no sharp teeth और CLAWS, उनके पास कोई शार्प टीथ भी नहीं थे, CLAWS भी नहीं थे जो लड़ाई करने में काम आते हो, फाइट करने में, है ना। They did not need them, उन्हें इन सब चीज़ की जरूरत नहीं थी, ठीक है ना, इसलिए वो फाइट भी नहीं करते थे। सेकंड क्वेश्चन क्या है? Why did the animals need a common shelter? How did they make it? जो एनिमल्स है स्टैंड, उन्हें एक कॉमन शेल्टर की जरूरत क्यों थी? मतलब सबके सब एक ही घर में रहेंगे, है ना। How did they make it, और उन्होंने इसे कैसे बनाया? आंसर देखो stand, the animal would have no shelter from the rain. Rain से बचने के लिए उनके पास कोई छत नहीं थी, है ना। सो that, सो इसीलिए दे डिसाइडेड, उन्होंने डिसाइड किया to make a common shelter, कि एक कॉमन शेल्टर बनाए सबके लिए एक ही, है ना। The animals scattered about to find building material, वो सब एनिमल क्या थे, इधर उधर बिखर गए, चले गए, अबाउट यानी आसपास सब बिखर गए, to find building material, building material की तलाश करने के लिए। The tortoise copied the pattern on his back and made the plan of the roof. जो टॉर्टाइज था उन्होंने क्या किया, उसका जो पीठ होती है ना बैक साइड, उसी के पैटर्न को कॉपी किया और वैसे ही पैटर्न का उन्होंने क्या सोचा कि हम क्या बनाएं, अपने रूफ बनाएं, ठीक है ना, छत बनाएं घर का।
और क्या हुआ? The giant rate, जो बड़ा सा चूहा होता है, एंड माउस, ठीक है ना, डग द फाउंडेशन, उन्होंने फाउंडेशन किया, मैंने खुदाई का काम कर लिया फाउंडेशन के लिए, है ना। और सम एनिमल्स ब्रॉट स्टिक्स, कुछ एनिमल ने लकड़ियाँ लाई, सम रोप्स, किसी ने कुछ रस्सियाँ लाई, and other made roof mats, और रूफ पर जो मैट बिछानी है उसको बनाया दूसरे एनिमल ने, ठीक है स्टूडेंट। थर्ड क्वेश्चन क्या देखो, why did the deer cry out loud, जो डियर है, हिरन है, वो बहुत जोर से क्यों चिल्ला रहा था? Why were the other animal crying, और बाकी एनिमल भी क्यों चिल्ला रहे थे जोर जोर से? तो आंसर देखो थर्ड का, ये थर्ड का आंसर है ना आपके सामने, देखो थर्ड का आंसर क्या है। The deer cry out for calling the king leopard, अपने किंग लियोपार्ड को बुलाने के लिए वो चिल्ला रहा था, क्राई कर रहा था। When the dog barked and threw each of the animal out of the shelter, क्यों चिल्ला रहा था? जब डॉग ने क्या कर दिया, बहुत ज़्यादा भौंका है ना, बार्क किया, and threw each of the animal, और हर, हर एनिमल्स में से हर एक को क्या कर दिया, थ्रेव आउट मतलब बाहर धकेल दिया, बाहर भगा दिया, ऑफ द शेल्टर, शेल्टर के, ठीक है ना। Other animal were crying because, बाकी एनिमल भी सब चिल्ला रहे थे, because they were standing out of the shelter, क्योंकि वो शेल्टर के बाहर खड़े थे, इनटू द रेन, बारिश में, शिवरिंग, ठिठुरते हुए, ठीक है, इसलिए वो सब चिल्ला रहे थे दर्द में। देखो फोर्थ क्वेश्चन क्या stand, why did the leopard felt hurt and alone, जो लियोपार्ड था वो कैसा फील कर रहा था स्टूडेंट? अब एक क्वेश्चन में थोड़ी सी गलती है स्टूडेंट, है ना, क्वेश्चन में ग्रामेटिकल मिस्टेक ये है कि डिड के बाद ये फेल्ट नहीं आना चाहिए, क्या आना चाहिए, फील आना चाहिए, क्या आना चाहिए, फील, ठीक है, प्रिंटिंग मिस्टेक हो सकती है। कभी भी स्टूडेंट do, डज और डिड जब भी लिखा जाता है किसी सेंटेंस में, वो इंट्रोगेटिव सेंटेंस में जनरली लिखा जाता है, तो उसके बाद जो मेन वर्ब होती है वो अपने वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में होती है, मेन वर्ब हमेशा, ठीक है। और यहाँ पर फेल्ट तो सेकंड या थर्ड फॉर्म कर दिया है, तो यहाँ पर फील होना था एक्चुअली, ठीक है। क्वेश्चन को आप सुधार लेना। चलो इसका आंसर देख लेते हैं, पहले समझ लेते हैं क्या है। Why did the leopard felt hurt and alone, जो लियोपार्ड है उतना फील कर रहा था अपने आप को दुखी और अकेला महसूस क्यों कर रहा था लियोपार्ड? तो आंसर देख लेते हैं student. In the fight between, fight के दौरान या ड्यूरिंग द फाइट भी लिख सकते हो, है ना, या इनके बदले ड्यूरिंग ज़्यादा रहेगा ना, ड्यूरिंग द ज़्यादा ठीक रहेगा। During the fight between dog and leopard, leopard और डॉग के बीच जब लड़ाई हो रही थी उस दौरान क्या हो गया कि the leopard was quickly vanished by the dog, तो लियोपार्ड को बड़े जल्दी हरा दिया गया, वैनिश्ड मतलब हरा के भगा दिया गया डॉग के द्वारा, है ना। The other animal refuse to rally behind him, तो बाकी जो एनिमल थे उन्होंने भी रिफ्यूज मतलब मना कर दिया। टू रैली का मतलब क्या होता है, पीछे चलने से, साथ निभाने से, बिहाइंड हिम उनके पीछे लियोपार्ड के। बट रैदर कैपिचुलेट, बल्कि वो क्या थे थोड़े से टू द डॉग, वो डॉग से थोड़े से डरे हुए थे, सहमे हुए थे, ये थोड़ी सी क्षमा मांग रहे थे। कैपिचुलेट का मतलब क्या होता है, शर्मिंदगी दिखा रहे थे डॉग के सामने। And name him their king, और उसका नाम रख दिया अपने राजा के जैसा, उसको अपना राजा बोलने लगे। आफ्टर दिस इंसिडेंट, और इस इंसिडेंट के बाद the leopard felt hurt and alone, इस घटना के बाद उसे काफ़ी दुखी और अकेला महसूस हो रहा था leopard को। ठीक है स्टूडेंट, ओके, आगे और कुछ है क्या, देख लेते हैं इस स्लाइड में। देखो answer the following questions with reference to context. ठीक है, रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट वाले सवाल है उसे भी कर लेते हैं स्टूडेंट हम लोग, है ना। आप लोग खुद से करने की कोशिश कीजिएगा सारे सवालों को, लेकिन फिर भी मैंने एक लेक्चर आप लोग के लिए लाया है, ठीक है ना। देखो क्या है, the animal laughed at the monkey's joke. Animal जो थे सारे के सारे एनिमल्स वो हंसने लगे मंकी के जोक के ऊपर, है ना। तो आपको पूछा what was the monkey's joke, तो मंकी ने कौन सा जोक मारा था स्टूडेंट। तो आंसर देखो, the monkey said to the dog, monkey ने कहा था डॉग से, don't worry my dear friend, you need your teeth to clean your farm. आपको जरूरत पड़ेगी आपके दांतों की, लंबे लंबे दांतों की, है ना, आपके खेत को, फार्म को क्लीन करने के लिए, ठीक है ना, ऐसा ये कह रहे हैं। ओके ठीक है, आगे देखते हैं student, why did animals laugh at it, और इस घटना के ऊपर एनिमल क्यों हंसने लगे भाई, है ना। आंसर देख लेते हैं। देखो क्या है, because the they wanted to make fun of the dog, because they, यहाँ पर क्या लिखेंगे, टी एच ई है स्टूडेंट, यहाँ वाई लिख के दे कर देना ना, because they wanted to make fun of the dog, क्योंकि वो सबके सब क्या चाहते थे, डॉग का मजाक उड़ाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने ऐसा किया, ठीक है ना। आगे देखते हैं स्टूडेंट, सेकंड क्या है, the deer took this problem to king leopard. जो राजा, जो डियर था, हिरन था, उन्होंने इस प्रॉब्लम को किंग leopard तक लेके गया। They talked about it for a long time, और उन्होंने इस प्रॉब्लम के बारे में काफ़ी लंबे समय तक बात किया, है ना। तो इसके ऊपर दो क्वेश्चन पूछा है, what problem did the deer take to the king, कौन सी प्रॉब्लम लेकर के गए थे डियर किंग के पास। आंसर देखो सेकंड का ए, है ना, देखो सेकंड का A, the animal had no shelter from the rain. तो ये वाली प्रॉब्लम वो देखे लेके गए थे कि एनिमल के पास कोई शेल्टर नहीं है बारिश से बचने के लिए, है ना। सेकंड रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट का बी क्या है, देखो why did they talk about it for a long time, काफ़ी लंबे समय तक इस बारे में क्यों बात करना पड़ा उनको। आंसर देखो, because it was very critical topic to discuss about, है ना। ये बहुत ही क्रिटिकल था, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था ना, इसको इंपॉर्टेंट भी लिख सकते हो, क्रूशियल भी लिख सकते हो, है ना। तो ये क्या था, बहुत ही क्रिटिकल टॉपिक था डिस्कस करने के लिए, इंपॉर्टेंट, यहाँ इंपॉर्टेंट लिखना जा काफ़ी अच्छा रहेगा, इंपॉर्टेंट लिखना भी, ठीक है ना। थर्ड क्या देखो, come out of the hall at once, जल्दी से बाहर आ जाओ हॉल से, he said to the dog, उसने डॉग से कहा, है ना। Who said this to the dog, किसने कहा डॉग से ये चीज। आंसर देखो, the leopard said this to the dog, तो आंसर आएगा the leopard. सेकंड क्वेश्चन क्या है, what was the dog doing in the hall, hall के अंदर डॉग क्या कर रहा था। The dog was barking and showing his teeth, वो भौंक रहा था, अपने दांत भी दिखा रहा था, ठीक है ना।
C, why did the speaker want the dog to come out of the stick of the hall, है ना। जो स्पीकर है, स्पीकर कौन है यहाँ पर, डियर लियोपार्ड है, लियोपार्ड है ना। तो ये जो पूछ रहा है कि why did the speaker, ये जो लियोपार्ड है, वांट द डॉग, वो क्यों चाहता था कि dog to come out of the hall, कि वो हॉल से बाहर आ जाए। आंसर देखो, द स्पीकर या द लियोपार्ड कुछ भी लिख सकते हो। द स्पीकर या लियोपार्ड वांटेड, वो चाहता था the dog to come out of the hall, कि वो जो डॉग है हॉल से बाहर आ जाए, because the dog didn't help to construct it, क्योंकि डॉग ने बिल्कुल भी हेल्प नहीं किया था इसे बनाने के लिए, इस, अ, घर को बनाने के लिए, ठीक है ना, समझ में आ गया, इस हॉल को बनाने के लिए। ओके स्टूडेंट, हाँ, तो ये रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट का अब थर्ड वाला क्वेश्चन बचा है। देखो ये थर्ड रेफरेंस, थर्ड भी हो गया कि हाँ थर्ड भी तो हो गया आपका, ठीक है ना। अब क्या बचा हुआ है आपका, माय वर्ड बैंक, ठीक है ना। चलो माय वर्ड बैंक दिया है क्या, हाँ ये दिया है माय वर्ड बैंक। ओके, दिख पा रहा है आप लोग को स्क्रीन पे। तो क्या करना था यहाँ पर, आंसर तो दिख गया, लेकिन एक्सप्लेन भी कर देता हूँ मैं इसको अच्छे से। Underline error in the following passage. अब यही गलतियां क्यों हैं, कैसे पहचाने, वो सारी चीज़ बताता हूँ आपको। आपको अंडरलाइन करना है जो एरर है, है ना, इस पूरे पैसेज में, and write the corrections in the space provided. जो एरर है उसको अंडरलाइन करना है, उसके जगह पे सही शब्द क्या आएगा उसको बाजू में लिखना है। समझ गए स्टूडेंट, समझ गए ना। देखो क्या है, Polly entered the principal's office and sat down. जो पॉली थी वो प्रिंसिपल के ऑफिस के अंदर चली गई एंड सेट डाउन, और वहाँ पर बैठ गई, ठीक है ना। अब इस पहली लाइन से क्या पता चला आपको कि ये कोई पिछली घटना है, बीता हुआ पास्ट का इंसिडेंट बताया जा रहा है। तभी तो देखो ना, पॉली एंटर्ड मतलब वर्ब की सेकेंड फॉर्म यूज हुई है, the principal's office and sat down, देखो ये भी वर्ब की सेकेंड फॉर्म यूज हुई है। तो पास्ट का इवेंट है, तो सारी जो भी यहाँ पर वर्ब आएगी वो सारी की सारी क्या आना चाहिए, पास्ट की ही वर्ब आनी चाहिए, ठीक है ना स्टूडेंट। देखो, she have just lost three hundred dollars and she felt very upset. उसी ने अभी अभी खोया था अपने थ्री हंड्रेड डॉलर उसके घूम गए थे, and she felt very upset, और वो बहुत अपसेट फील कर रही थी, है ना, वर्ब की सेकेंड फॉर्म। तो यहाँ हैव नहीं आएगा स्टूडेंट, हैव तो प्रेजेंट परफेक्ट में आता है, यहाँ पास्ट की बात हो रही तो पास्ट परफेक्ट आएगा, इसलिए हैव गलत है, यहाँ पर क्या आना चाहिए, हैड आना चाहिए। क्लियर है। आगे देखो, I leave, देखो उसने क्या कहा, I leave the money in my drawer. वो क्या कहना चाह रही कि मैंने पैसे रखे थे मेरे ड्रॉवर में, and it is not there now, और अभी वो वहाँ नहीं है। देखो नाउ मतलब अभी वहाँ नहीं है, मतलब पहले रखे थे तभी तो अभी वहाँ नहीं है, इसलिए यहाँ लीव नहीं आएगा, लेफ्ट आएगा। देखो लेफ्ट मैंने रखा था, I left the money in my drawer, she said, उसने कहा, and it is not there now, अब और अभी वो यहाँ पर नहीं है। देखो प्रिंसिपल मैडम के रूम में गई और वो अपनी घटना बता रही कि मैंने ड्रॉर में पैसे रखे थे लेकिन अभी वो यहाँ नहीं है। पहले सेंटेंस में थे आ गया इसलिए पास्ट में जाएगा, और बाद वाले में है आ गया इसलिए ये प्रेजेंट में ही रहेगा। समझ में आ गया, तो लेफ्ट आएगा। But he can do nothing, but he can do nothing.
न, हाँ sorry sorry the principal was very sympathetic वो जो प्रिंसिपल थी बहुत ज़्यादा सिंपैथी दिखा रही थी but he can do nothing वो प्रिंसिपल क्या जेंट्स है, आपके लेडी नहीं है, तभी यहाँ ही आया सी नहीं आया। तो कैन नहीं आएगा पास्ट में चल रहा है तो पास्ट में ही आएगा ना कैन नहीं आएगा, क्या आएगा? Could but he could do nothing लेकिन वो कुछ नहीं कर पाई प्रिंसिपल है ना? Everyone loses money these days he said उन्होंने क्या कहा कि आजकल तो हर कोई अपने पैसे खो देता है। Everyone loses losses money these days हर कोई आजकल अपने पैसे घुमा दिया करता है, ऐसा उन्होंने कह दिया। He said he start to complain about his wicked world उन्होंने क्या किया? This wicked world मतलब इस बुरी दुनिया के बारे में कंप्लेन करना स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ स्टार्ट नहीं आएगा स्टार्टेड आएगा, है ना? ही स्टार्टेड टू कंप्लेन समझ में आ गया? स्टार्टेड लिखना आप, क्योंकि पास्ट में बात चल रही ना। But someone interrupting by a knock at the door ये पूरी घटना बताई जा रही है हमें तो पास्ट का इवेंट है, हमें बताया जा रहा है। लेकिन किसी ने नॉक कर दिया इंटरप्ट कर दिया डिस्टर्ब कर दिया, कैसे एक दरवाजे को नॉक करके ऐसा खटखटा कर है ना? तो यहाँ पर आएगा इंटरप्टेड आएगा स्टूडेंट ठीक है ना? अ गर्ल केम इन एक गर्ल अंदर आई in and puts an envelope on his desk और हम देखो क्या हो गया, और जो प्रिंसिपल की डेस्क है उसके ऊपर एक एनवलप रख दिया। तो पास्ट की बात है तो पुट्स नहीं आएगा, क्या आएगा? पुट आएगा, क्योंकि पुट एक ऐसी वर्ब है स्टूडेंट उसका present form past form perfect form सब पुट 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 ही होता है, ठीक है ना? It contains three hundred dollar so उसके अंदर क्या थे? थ्री हंड्रेड डॉलर से कंटेन्स नहीं आएगा, क्या आएगा? कंटेंड आएगा स्टूडेंट क्या आएगा? कंटेंट देखो नीचे लिखा भी हुआ है, देखो कंटेंड ठीक है ना? ये आखिरी मिस्टेक थी। I found this outside this music room she said उसने क्या कहा? मुझे ये मिले इस म्यूज़िक रूम के बाहर, ऐसा उस लड़की ने कहा। तो इस तरह से वो डॉलर मिल गए three hundred dollar clear stand okay अब हम पढ़ेंगे rearrange the following jumble word वाली जो एक्सरसाइज है, देखो ये दिया हुआ है। आप बुक से भी कर सकते हैं इसको, है ना? क्या बोला है देखो। हम्म। Rearrange the following jumbled word jumbled का मतलब क्या होता है? जो सीक्वेंस में ना हो, है ना? जिसका सीक्वेंस बिगाड़ दिया गया, उसको बोलते हैं जम्बल्ड है ना? तो आपको फिर से रीअरेंज करना है उसको जम्बल्ड वर्ड को टू फॉर्म मीनिंगफुल सेंटेंसेस जिससे कि एक अच्छा सेंटेंस बन जाए। And write them in the space provided और ये जो स्पेस दिया हुआ है वहाँ पर उसे सही करके लिखना है, ठीक है ना, अच्छे से अरेंज करके। तो पहला क्या है, leopard king only had teeth small, इसको सही करेंगे तो क्या आ जाएगा, king leopard only had small teeth, king leopard only had small teeth, ये सही हो जाएगा।
बुक से भी कर सकते, चैप्टर पढ़ेंगे तो। Offered dog to be slave his the sanctuary for leopard from the. तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सब्जेक्ट ढूंढना है। सब्जेक्ट ही सबसे पहले आता है। किसकी बात की जा रही है इस सेंटेंस में, किसकी बात की जा रही है, leopard की बात की जा रही है। और leopard ही कौन है, किंग है, इसलिए हमने पहले किंग leopard लिख दिया। और फिर सब्जेक्ट के बाद क्या आती है, वर्ब आती है। और यहाँ पर टीथ आया, टीथ तो नाउन है और स्मॉल क्या है, एडजेक्टिव। तो एडजेक्टिव तो हमेशा नाउन के पहले ही आता है, इसलिए स्मॉल टीथ। अब बच गया ओनली, तो ओनली किसके पहले लिखेंगे हम, वर्ब के पहले, ठीक है ना। हम्म। यहाँ भी बात किसकी हो रही है, डॉग की हो रही है। डॉग ने क्या किया, ऑफर किया किसको, अपने स्लेव को ऑफर किया बनने का कि वो स्लेव बन जाएगा, है ना। For sanctuary from the leopard, leopard से उसे क्या मिलना चाहिए, सुरक्षा मिलना चाहिए। सेंचुरी मतलब leopard, सुरक्षा, है ना। तो dog offer to be his slave for sanctuary from the leopard, ठीक है ना, ये ऐसे बन जाएगा। अब देखो स्टूडेंट, लर्निंग ग्रामर में क्या देखने वाले हैं हम लोग, ध्यान से देखना। पहले कुछ रूल मैं बता देता हूँ, ये सारी चीज़ तो बहुत ही आसान है आपके लिए, कुछ रूल लिखे हैं मैंने, ठीक है। देखो क्या है वो rule, in simple present tense. Simple present tense का नाम सुना होगा आपने, जिसमें हम अपनी हैबिट को बताते हैं या किसी ट्रू चीज़ को, क्या ना, किसी सच्ची बात को बताते हैं ना, रियल इंसिडेंट को, यूनिवर्सल फैक्ट को। ऐसा सेंटेंस हमें जिसमें कोई किसी की हैबिट बताना है, कोई रियल फैक्ट आपको बताना है, यूनिवर्सल ट्रूथ को बताना है, तब हम सिंपल प्रेजेंट टेंस का यूज़ करते हैं। तो इसमें दो रूल लगते हैं स्टूडेंट, दो रूल पे ही पूरा ये एक्सरसाइज बेस्ड है। वो रूल क्या है, देखो, सब्जेक्ट। अगर आपका सब्जेक्ट, किसी सेंटेंस का सब्जेक्ट क्या है, जो काम को करता है वो क्या है, ही सी it. Subject क्या है, ही सी इट या सिंगल नेम, किसी का सिंगल नेम हो गया, या my father my mother, कोई सिंगल है ना, एंड एनी सिंगुलर सब्जेक्ट, किसी का नाम मतलब राम श्याम मोहन सुरेश ऐसा, एंड एनी सिंगुलर सब्जेक्ट, और कोई भी सिंगुलर सब्जेक्ट अगर आपका सब्जेक्ट बन रहा है तब क्या लगाएंगे हम, वर्ब कौन सी यूज करेंगे, वर्ब के पहले फॉर्म के साथ एस या ई एस लगाएंगे स्टूडेंट। एग्जाम्पल, गो नहीं आएगा गोज आ जाएगा, ईट के बदले ईट्स आ जाएगा, रन के बदले रन्स आ जाएगा, ऐसा हम कर देंगे स्टूडेंट्स। कब, सब्जेक्ट को देख करके। समझ में आ गया। लेकिन जब सब्जेक्ट आपका आई we you दे इस टाइप का है एंड एनी प्लूरल सब्जेक्ट, कोई भी प्लूरल सब्जेक्ट है जहाँ जा, एक से ज़्यादा लोग की बात की जा रही है, तब स्टूडेंट हमें चुनना हो गो या गोज में से तो हम क्या लगाएंगे, गो लगाएंगे। ईट्स या ईट में से चुनना हो तो क्या लगाएंगे, ईट लगाएंगे। रन्स या रन में से चुनना हो तो हम रन लगाएंगे। ये दो रूल अपने दिमाग में बिठा लो स्टूडेंट, ठीक है ना। और अब हम इस एक्सरसाइज को अच्छे से कर लेंगे, ठीक है। देखो क्या है, ऑयल एंड वाटर, ये क्या है आपका सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर है कि प्लूरल है, सिंगुलर है कि प्लूरल है। आप बोलोगे सर ऑयल और वाटर बीच में एंड लगा हुआ है तो दो चीज हो गई, दो चीज हो गई यानी प्लूरल हो गई। अब तो ये सेकंड वाला रूल के हिसाब से काम करेंगे, तो डू आएगा कि डज आएगा। हमने क्या सु-, सुना स्टूडेंट, वर्ब की पहली फॉर्म आएगी, एस या ई एस नहीं लगेगा। लेकिन अगर हम डज लिख देते हैं तो ये तो एस या ई एस वाला फॉर्म बन गया डू का, इसलिए हम डज नहीं लगाएंगे, क्या लगाएंगे, डू लगाएंगे। कर लोगे आप इसको, तो फर्स्ट में आएगा डू. सेकंड में देखो your sister too much, talk भी लिखा है और टॉक्स भी लिखा है। अब यहाँ सब्जेक्ट क्या है, योर सिस्टर, कैसा सब्जेक्ट है स्टूडेंट, सिंगुलर। और सिंगुलर सब्जेक्ट में वर्ब की कौन सी फॉर्म लगाते हैं हम, एस या ई एस वाली, जैसे गोज हो गया, ईट्स हो गया, रन्स हो गया। वैसे ही टॉक आएगा कि टॉक्स आएगा, सीधा आपको पता चल गया यहाँ पर तो टॉक्स आएगा, ठीक है ना। थर्ड सेंटेंस में my father a red car, drive आएगा कि ड्राइव्स, आप सीधे देख पा रहे हैं तो माय फादर सिंगुलर सब्जेक्ट है। सिंगुलर सब्जेक्ट जब आता है तो वर्ब में एस या ई एस लगानी है हमें, इसलिए हम क्या लिखेंगे, ड्राइव्स लगाएंगे ड्राइव के बदले में, ठीक है। फोर्थ क्या stand, the man in the hat. देखो द मैन, एक इंसान की बात हो रही, इन द हैट जिसने टोपी पहनी हुई थी वो man, like your uncle look या लुक्स स्टूडेंट, एक ही इंसान है जो दिखता है आपके अंकल के जैसा, यहाँ पर लगाएंगे लुक्स, सही है ना, क्या लगाएंगे, लुक्स लगाएंगे, ठीक है। एक ही मैन की बात हो रही है, एम ए एन लिखा हुआ है मैन, और एम ई एन हो जाता तो प्लूरल हो जाता, तब हम लुक लगाते, ठीक है ना। द प्लेयर्स, अब ये सब्जेक्ट कैसा है, आप बोलोगे सर ये तो प्लूरल सब्जेक्ट है। प्लूरल सब्जेक्ट में हम क्या करते स्टैंड, इज आएगा कि आर आएगा, सिंगुलर में इज आता है, प्लूरल में आर आता है, तो यहाँ पर आर आएगा। ये सिंपल प्रेजेंट टेंस में नहीं है, कंटिन्यूअस टेंस में, ठीक है। The players are going to get pizza, जा रहे हैं प्लेयर्स, जा रहे हैं टू गेट पिज्जा, पिज्जा लाने के लिए आफ्टर टुडेज गेम, आज की गेम के बाद सारे प्लेयर्स पिज्जा लेने जा रहे हैं। समझ गए, सारी चीज़ें क्लियर हो गई स्टूडेंट। अगर आपको वीडियो लेक्चर पसंद आया तो कमेंट करके मुझे बताइए और लाइक भी कर दीजिए, ओके स्टूडेंट। और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में भी मुझे पूछ सकते हैं। तो okay student, thank you very much for watching this video.